देखिए, सहमात का खेल तो लंबे समय से चल ही रहा है। अमित शाह एक तरफ डील कर रहे हैं और एक तरफ yogi adityanath डील कर रहे हैं, और इस बात का प्रमाण जो है सबसे बड़ा दिनेश खटीक की चिट्ठी है। दिनेश खटीक का प्रोटोकॉल वाइज चिट्ठी अमित शाह को लिखने का कोई औचित्य ही नहीं। अमित शाह क्या है? वो न तो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, न वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, न उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं, तो उनको चिट्ठी क्यों लिखी गई? इससे आप समझ सकते हैं कि दो खेमे हैं और दोनों काम कर रहे हैं। और इस तरीके से जो देखिए, ब्रजेश पाठक की चिट्ठी बड़ी प्रोटोकॉल वाइज थी और नियमों में थी। वो अपने principal secretary, additional chief secretary से जो उनके अधीन है उन्हें रिपोर्ट करते हैं, उनसे सवाल कर सकते थे। उन्होंने किया, उन्होंने उसमें न मुख्यमंत्री को कॉपी करी न किसी को करी। आ, तो वो एक कानूनी दायरे में भी है और अनुशासन को भी पाल, आ, का पालन करती है और सारी बात कह भी दी। लेकिन दिनेश खटीक ने क्या किया, उन्होंने अमित शाह को चिट्ठी लिख दी। हुई अमित शाह, अमित शाह उत्तर प्रदेश में तो कुछ नहीं और उन्हें अधिकार भी नहीं है किसी तरह से संविधान के तहत कि वो उत्तर प्रदेश के किसी भी आ, मामले में जो भी वहां का अंदरूनी मामला है उसमें कोई दखल कर सके, वहां से कोई मंत्री बदल सके या किसी भी तरीके से। वो पार्टी के संगठन के भी नहीं है कि कह दीजिए कि अच्छा उनके थ्रू हमने संगठन के थ्रू मूव करने का किया। तो आप बतौर मंत्री पत्र लिख रहे हैं, आप बतौर पार्टी कार्यकर्ता मंत्र वो चिट्ठी नहीं लिख रहे हैं, आप किसी और हैसियत से नहीं लिख रहे। तो ये तो अपने आप सीधे सीधे वो बनता है कि उस मंत्री को बर्खास्त कर दिया जाना चाहिए, नंबर एक। तो अनुशासनात्मक कार्रवाई बनती है उसके खिलाफ। तो और वो गोपनीयता भंग कर रहा है, गोपनीयता भंग के मामले में उसके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज होनी चाहिए। तो ये आप बिल्कुल समझ लीजिए कि ये स्थिति है। लेकिन ये सब कुछ नहीं होगा क्योंकि वो जुड़े हुए हैं, वो कहीं के इशारे पर काम कर रहे हैं, इसलिए ये सारी चीजें हो रही हैं। और मैं इस बात से कतई, आप याद करिए जब पहले भी डिबेट्स होती थी, मैं यही कहता था कि yogi adityanath का कहीं कुछ नहीं होने जा रहा है, वही मुख्यमंत्री बनने जा रहा है और बनेंगे यदि जीती तो, यदि वो आ, मतलब जोड़गांठ के भी बनी तो भी वही बनेगी। और मैं फिर कहता हूं कि जब तक yogi adityanath को प्रधानमंत्री का कैंडिडेट नहीं बनाया जाता है उस दिन तक yogi adityanath उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ही रहे, उसमें कहीं कोई संशोधन नहीं होने जा रहा है।
क्योंकि उत्तर प्रदेश ही अकेले नहीं है, उत्तर प्रदेश के बाहर yogi adityanath की भले ही उत्तर प्रदेश में स्वीकार्यता हो या ना हो, लेकिन उत्तर प्रदेश के बाहर उन्हें भगवा मुख्यमंत्री के तौर पे दिखाया जाता है। भारतीय जनता पार्टी और संघ का जो एजेंडा है उसका वो चेहरा है, और वो चेहरा है जो भगवा धारण करता है। तो वो अपने उस भगवाई एजेंडे को आगे बढ़ाने के उससे कहीं कोई समझौता नहीं होगा। और नरेंद्र मोदी की जो है यह हैसियत नहीं है कि वो उन्हें हटा सके। यदि ये होती तो मुख्यमंत्री नहीं होते, क्योंकि उनको तो ये लोग मुख्यमंत्री चाहते ही नहीं थे। तो इस बात को आप बिल्कुल क्लियर कर लीजिए कि उसमें कहीं कुछ नहीं होने जा रहा है। रही बात उत्तर प्रदेश में, इस तरह के अभी ड्रामे और देखने को आपको मिलेंगे। ये कोई अभी शुरुआत है सिर्फ, इस तरह से बहुत कुछ होगा। 2024 तक बहुत सारी चीजें चलेंगी। यही है क्योंकि खतरा कहीं और नजर आ रहा है, उन्हें लग रहा है कि कहीं 2024 में कहीं कुछ बदल ना जाए, कोई कैंडिडेट ना बदल जाए, तो 2024 का कैंडिडेट कोई और ना बन जाए, इसलिए इस तरह की सारी चीजें हो रही हैं। निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश में यह कह देना कि भ्रष्टाचार नहीं है, बिल्कुल गलत है, पहले से बहुत ज्यादा है। ट्रांसफर पोस्टिंग बिल्कुल सिर्फ पैसे पर हो रही है, कहीं और नहीं हो रही है। ब्यूरोक्रेसी ही उत्तर प्रदेश का शासन चला रही है, उसमें भी कोई दो राय नहीं है। और मंत्रियों की हैसियत कुछ नहीं है, ये भी बिल्कुल सही है। वो सिर्फ सौ पीस है, वो सिर्फ जो है अपने लोगों को संतुष्ट करने के नाम पे जवाब दे दें, बस इतना ही बहुत है। और ये स्थिति आप वहीं की छोड़िए, तमाम सारे भारतीय जनता पार्टी शासित राज्यों की स्थिति कमोबेश इससे 19-20 ही है, इससे ज्यादा नहीं है। तो ये स्थितियां हैं। और उस स्थिति में, और रही बात जतिन प्रसाद की, तो जतिन प्रसाद की जो स्थिति हो रही है और जो चीजें हैं, हालांकि उनमें जतिन प्रसाद में इतनी वो नहीं है हिम्मत कि वो इस्तीफा दे दें, लेकिन कालांतर में मुझे लगता है जिस तरह से वो चल रहे हैं उस तरह से कहीं ना कहीं फंसने वाले हैं। जी।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ Newsnasha।